तो अगर आप लोगों में से किसी नेवी प्रोटो टाइप टू गेम खेलाओगा तो उनको जेमस हेलर तो यारी होगा जो उस गेम का मेंड प्रोटागोनिस था वही जेमस हेलर जिसके पास बहुत सारे डिफरेंट टाइप आफ पावर्स थी तो या आज हम लोग बात करेंगे कि क्या जेमस हेलर में इतना दम है कि वो थार जैसे बिंग कोहरा सके तो विदाउट वेश्चिक अनिफर अटू लेट्स बिगेन तो इस वीडियो में मैं आपको दोनों के पावर लेवल्स के बारे में बताऊंगा और लास्ट में अपना एक कॉन्क्यूजन दूँगा सो श्टार्ट करते हैं अपने पहले करेक्टर से जो की है थार सो जो सबसे पहली पावर थार में आती है वो तो जाहिर सी बादा सूपर हुमन स्ट्रेंथ अब थार ने कॉमिक्स में ऐसे ऐसे कारनामे किये है जो की जरूर दिखाते है कि उसकी सूपर हुमन स्ट्रेंथ कितनी जादा है उसने दे मिटगार्ट सर्पेंट को अपने हाथों से लिफ्ट कर लिया था जो की अर्थ के साइस का आधा है और उसने कई मौकों पे हल्क को हेंट टू हेंट कॉमबैट में हराया भी है थार अपनी स्ट्रेंथ से बड़ी बड़ी रॉक्स और मौंटेंज को सिर्फ अपनी एक पंच में तोड़ चुका है पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर चुका है तो इससे तो आपको पता चल गया होगा कि थार की स्ट्रेंथ कितनी ज़्यादा है अब थार की जो दूसरी पावर आती है वो है उसका गौड ब्लास्ट अब ये पावर उसकी इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि इसको अगर थार अपनी फुल पोटेंशियल से यूज करे तो इससका गौड ब्लास्ट है ये बीच में आने वाली किसी भी चीज़ को और पने टार्गेट को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करने के केपिविलिटी रखता है और थार ने इस पावर का यूज बहुत बार किया है कॉमिक्स में लेकिन इस पावर का यूज थार जल्दी नहीं करता है इस पावर का यूज थार तभी करता है जब उसको सबसे ज़ादा जरूरत होती है क्योंकि इस power को एक बार use करने लेके बाद Thor की लगबग सारी energy खतम जाती है क्योंकि वो अपने God Blast में अपना full potential लगा देता है जिसकी वज़े से उसका God Blast बहुती ज़्यादा powerful होता है अब जो तीसरी power Thor में आती है वो है उसकी super human speed अब comics में तो Thor one of the most powerful character तो है लेकिन वो one of the most fastest character भी है वो अपने Hammer Munir के साथ comics में कई मौकों पर speed of light से तेज़ ट्रैवल कर चुका है और एक बार तो उसने comics में quick silver को भी पकड़ लिया था जो कि X-Man वाले version की बात कर रहों है अब अगर आप लोगोंने movies देखी होगी तो आपको पता होगा Thor उनने से पहले अपने Hammer को round round गुमाता है अब वो इतना तेज गुमाता है कि उससे वो एक बहुत बड़ा tornado भी जडरेट कर सकता है तो इससे तो आपको Thor की speed का अंदसर लगी गया होगा अब जो Thor की एक और interesting power आती है वो है Alton अब आप imagine करिए अगर कोई भी बंदा अर्थ पे रहता है और अगर उसको language में interest है तो वो ज्यादस ज्यादा 5, 10 या 15 languages सीख लेगा अपनी पूरी lifetime में लेकिन आप imagine करिए Thor को तो पूरे universe की languages का पता है अब क्योंकि Thor एक Asgardian God है और protector है पूरे Nile Realms का तो जाहिर सी बात है उसको language तो सीखनी पड़ेगी और उसने सीखी भी है ताकि वो universe की different races से communicate कर सके Thor के पास है invulnerability अब ये तो जाहिर सी बात है वो Asgardian God है और Odin का बेटा है ये तो सब को मालुम होगा लेकिन बहुत कम लोग का मालुम होगा कि वो Elder Goddess Gaia का बेटा है जिसको Mother Earth भी कहा जाता है अब उसका बेटा होने के कारण Thor इम्यून है सारी तरीके के Earth के disease से वो extreme temperature में भी बहुत आराम से survive कर लेगा यानि कि उसपे heat का भी कोई असर नहीं होता है Thor is virtually invulnerable अब उसके सिर्फ skin ही नहीं impenetrable है आरे तरीके के weapons से बलकि उसको तो sun के beach में भी फेक चुके है लेकिन तब भी वो वहाँ से survive करके आ चुका है उसने Odin के blast इसको भी survive किया है उसके ओपर doomsday bomb का attack होगा था लेकिन उसको hardly कोई भी scratch आया था अब लोग ये तो सोचेंगे कि वो तो god है उसको क्या harm होगा लेकिन मैं आपको बता दूँ किसी भी god को harm करना possible है लेकिन बस चाहिए तो बहुत ज़ादा amount of power जैसा कि हमने देखा होगा कि क्रिटोर्स भी god था एंड अजूरा भी god था लेकिन फिर भी वो लोग hell में गए क्योंकि उनके opponent बहुत ज़ादा power carry करते थे इसलिए अब थार के पास है super human senses अब जो थार के senses है उसको आप कम सबजने की गलती मत किजेगा thanks to his as guardian physiology थार अपनी senses की मदद से miles away तक का distance को sense कर सकता है थार can able to hear cries from the other side of the world वो ये चीज़े भी sense कर लेता है कि कौन रो रहा है दूसरे planets पे या कौन हस रहा है या फिर क्या बाते चल रहे है अब थार के पास है super human healing अब जैसा कि सबको पता है थार है god of thunder जिसके साथ उसको कई सरे तरके की powers भी मिलती है अब जैसा कि मैंने बताया था वो इल्वर्लर रेबल है कि मैंने ये भी बोला था कि उसको भी हाग किया गया है कई बार comics में हापे उसके opponents उससे कई ज़्यादा powerful थे अब थार भी Wolverine की तरह है regenerate कर सकता है अपने body parts को जैसा कि हमको पता है थार कई सालों से fight करते हुए आ रहा है वो एक warrior है तो जाहिर सी बात है उसको कई बार wounds हुए होंगे उसको कई बार चोटी लगी होंगी कई बार injuries लगी होंगी लेकिन वो कुछी समय बाद regenerate भी हो गया था अब मैं ये नहीं कहा रहा हूँ कि उसका जो regeneration है वो Deadpool ये फिर Wolverine जितना fast है लेकिन हाँ उसका regeneration इतना fast है कि वो अपने कोई भी इंजरी एक हफते के दर ठीक कर सकता है और वैसे तो उसको injured करना कोई छोटे मोटे बींग की बात नहीं है थार के पास Earth Control की powers भी है थैंक्स टू इस Mother Gaia जिसको Mother Goddess भी क्याते है उसी के कारण उसके पास ये Earth Control की power आई थी जिसमें वो Earth का weather अपने हिसाफ से change कर सकता है और वो तो movies में भी ऐसा करता रहता है लेकिन आपने थार को movies में सिर्फ weather change करते हुई देखा होगा लेकिन मैं आपको बता दूँ जब भी थार को जरुवत पड़ेगी तब वो Earthquick ला सकता है वो coordinates को हिला सकता है एक दूसरे से दूर कर सकता है उसके उपर Earth का पूरा control है अब इसके अलावा थार के पास self sustenance की power भी है यानि कि थार बिना कुछ खाए पीए कई सधियों तक जी सकता है और लड़ भी सकता है यानि कि वो बिना बीच में break लिए वो लड़ता ही जाएगा बिना रुके बिना खाई बिना पिये अब इसी से मेरे को एक और चीज ज्यादा आती है वो है उसका superhuman stamina अब ये चीज जो उसका superhuman stamina है ये इतना जादा है कि एक बार तो कॉमिक्स में वो जाइंट्स से लड़ रहा था और वो battle पूरे 9 months से ली थी और थॉर बिना बीच में break लिए लड़ता ही जा रहा था अब थॉर का जो superhuman stamina है वो अभी तक undefined है यानि कि वो कितना दिलों तक लड़ सकता है या उसका कोई बता नहीं पाया है अब इतक हमें ये नहीं पता है कि वो किस point पे rest करेगा थॉर बहुती जादा skilled है in any type of combat थॉर को लगबग हर तरीके के weapon चलाना आता है और उसको उस weapon के बारे में मालूम भी होता है लेकिन जो उसका favorite है वो है म्यूनीर और स्टॉर्म ब्रेकर लेकिन फिर भी थॉर ने कई बार मेसेस से, स्वार्ट से और भी बहुत सारे weapon से fight किया है कॉमिक्स में और बहुत ही अच्छी तरीके से उनको use भी किया है अब जो थॉर की सबसे main power आती है वो है उसकी warrior madness थॉर इतनी जादा battle लड़ चुका है इतने सालों से कि उसको तो warrior madness का use करने की ज़रूरत होती नहीं है लेकिन अगर उसको ज़रूरत पड़े तो वो इस power का use कर सकता है इस power में उसकी strength, speed, endurance सब बढ़ जाती है उसके अंदर bear seeker rage आती है warrior madness में आने के बाद वो हर चीज़ पर attack करेगा जो उसके सामने होगी फिर चैप्स का वो दुश्मन हो या फिर दोस्त हो लेकिन थौर अपने warrior madness का use ज्यादा करता नहीं है तो कि ये forbidden है ये against है law of odin के लेकिन फिर भी अगर थौर की जान पर बनाए तो वो ज़रूरी उसकरेगा warrior madness को अब आप इस बात से अंदर लागा सकते हैं कि warrior madness एकदम spartan rage की तरह है जो कि critos उसकरता है कि वो अपना size से लेके अपनी appearance सब चीच चेंज कर सकता है वो किसी भी body को consume कर सकता है उसकी powers ले सकता है उसके past and future के बारे में जान सकता है और अपनी appearance भी उसी की तरह कर सकता है और consume करने के बाद James Heller को उस being की weakness और strength भी पता चल जाती है अब इसके अलावा Venom की तरही James भी अपने body से बहुत सारे type के weapons and shields बना सकता है वो बड़े-बड़े blades बना सकता है अपने हाथों से और guns भी उसके पास है super human speed and agility अब उसकी speed इतनी ज्यादा है कि वो sound की speed के बराबर है वो walls और buildings पे भी run कर सकता है बहुत असानी से वो पारकोर skills भी जानता है वो बड़ी-बड़ी heights से jump भी मार सकता है उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा इसके अलावा James के reflexes भी बहुती ज्यादा fast है वो blitz को भी dodge कर सकता है वो भी बहुत असानी से अब James के पास है super human strength and stamina वो बिना थके कई दिनों तक लड़ सकता है और उसके strength के तो क्या कहने वो बड़े से बड़े vehicle को बहुती आराम से उठा लेता है यहाँ तक कि वो एक small house को भी बहुत आराम से उठा लेगा और अपने एक punch में building को हिला के रख देगा और अगर वो वही punch full force से मारे तो सायद वो building गिर भी जाए इसके अलावा James के पास healing factor और regeneration भी है याने कि वो किसी भी wound से बहुत जल्दी heal हो जाता है और अपना कोई भी organ बहुती जल्दी regenerate कर लेता है कुछ seconds के अंदर ही जाने की एक तरीके से वो भी immortal ही है अब इसके अलावा James blacklight virus को भी अपने advantage में ला सकता है वो blacklight virus को दूसरों पे inject करके उनकी जान ले सकता है और फिर blacklight virus के साथ एक ऐसा weapon मना सकता है अपने हातों से जो कि पूरी एक city को तबाह कर दें वो अपनी body से tentacles भी निकाल सकता है और वो भी बहुत बड़े और खतरनाक इतने बड़े कि एक small city को बहुत आराम सोड़ा देंगे तो ये तो हमने बात कर ली James seller के power celebrities के बारे में तो अब अगर मैं बात करूं conclusion की कि कौन जीतेगा इन दोनों powerful beings की battle में सो मेरे ख्याल से तो ये दोनों ही beings बहुत ज़्यादा powerful है और अगर इन दोनों के बीच में fight होगी तो बहुत ज़्यादा destruction होगा हाला कि मुझे नहीं लगता है कि James seller में इतना दम है कि वो थार जैसे powerful God को absorb कर सके और हाथ थार की भी ज़्यादतर powers का असर James seller पर नहीं होगा लेकिन थार की कुछ powers जैसे की God Blast James seller को बहुत ज़्यादा हाम करेगी सो या मुझे तो यहीं लगता है कि इन दोनों powerful beings के बीच की battle में थार के जीतने के chances ज़्यादा है लेकिन यह तुषिक मेरा opinion है आपको क्या लगता है कि कौन जीत हैगा इन दोनों powerful beings की battle में मुझे अपने opinions कमेंट से बताइएगा So I will see you in the next studio, thanks for watching